नमस्कार, मैं सुरेश कुमार। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो आज की जो न्यूज़ है वो anganwadi वर्कर्स के लिए है कि जो poshan tracker में जब भी anganwadi वर्कर्स डेली ट्रैकिंग में जाती थी तो anganwadi सेंटर स्टेटस जो था, ए डब्ल्यू सी स्टेटस था, वो तो ओपन हो जाता था, anganwadi सेंटर फोटो वो भी कैप्चर हो जाता था, लेकिन जैसे ही अटेंडेंस ऑब्लिक मॉर्निंग स्नैक्स पे क्लिक करते थे, अटेंडेंस पे क्लिक करते थे, तो जो पेज था वो बिल्कुल ब्लैंक आता था, वाइट आता था। That means वहाँ पे प्रॉब्लम थी, वहाँ पे एरर था, वहाँ पे बग थी। और जे दूसरी अगर हम टेक्निकल वर्ड्स में बोलें कि जे जो जे वाले जो पेज था वो क्रैश कर जाता था, जे दिखता ही नहीं था। तो anganwadi वर्कर्स को ये प्रॉब्लम थी। अभी वो कॉल भी करती थी, सर अटेंडेंस कैसे पॉसिबल है, क्योंकि जो बेनिफिशरीज़ हैं तीन से छः साल तक वो तो शो ही नहीं हो रहे हैं poshan tracker में। तो इसका क्या कारण था? तो इसका कारण ये था कि यहाँ पे बग थी, जहाँ पे जो था हम ये कह सकते हैं कि एरर वगैरह थे, जो poshan tracker के ही सॉफ्टवेयर में एरर थे। तो अब उन एरर्स को ठीक कर दिया गया है। आप ये देख रहे हैं कि जैसे अटेंडेंस ऑब्लिक मॉर्निंग स्नैक पे मैंने जैसे ही क्लिक किया तो ये पूरे का पूरा जो पेज है वो खुल रहा है, जहाँ ऊपर अटेंडेंस है, मॉर्निंग स्नैक्स हैं, जे आद्विक डमराल मदर का नाम भी लिखा है, शालू शर्मा। तो ये सभी बेनिफिशरीज जो हैं वो रिफ्लेक्ट हो रहे हैं। अभी anganwadi वर्कर्स क्या कर सकते हैं कि जो अटेंडेंस है वो जो बेनिफिशरीज की जो अटेंडेंस है वो भी कर सकते हैं, और जो मॉर्निंग स्नैक्स वगैरह दे रहे हैं वो भी कर सकते हैं। तो आप इमीडिएटली अब आपने क्या करना है कि डेली बेसिस पे जो अटेंडेंस है वो करनी है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि पता ही नहीं होता है कि जो ये प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर दिया गया है। तो अभी आपको बताते चलें कि प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया गया है, इसलिए ये जो सभी एस्पेक्ट्स हैं जी anganwadi वर्कर्स को भरने हैं। उसके बाद अगर हम T H R oblique H C M में भी देखें तो जे भी जो प्रॉब्लम थी, जहाँ पे भी शायद प्रॉब्लम आती थी, I think कि सभी को प्रॉब्लम ज़्यादा मेन जो प्रॉब्लम थी अटेंडेंस ऑब्लिक मॉर्निंग स्नैक्स में ही आती थी, उसको सॉल्व कर दिया गया है। तो अब क्योंकि आपको पता ही होगा कि जो न्यू वर्जन है poshan tracker का, जी अभी कल ही आया है 20.0, वो आ चुका है। इसलिए सबसे पहले क्या करना है सभी anganwadi वर्कर्स को कि गूगल प्ले स्टोर में जाके जो वर्जन है उसको अपडेट कर देना है। तो जब हम व्हाट्स न्यू में देखते हैं, ये जो न्यू वर्जन है ये 20.0 है, बीस वाला वर्जन है, तो इसमें टोटल यही जितनी भी प्रॉब्लम्स थी उन्हीं को ही सॉल्व कर दिया गया है। तो सबसे पहले व्हाट्स न्यू में अगर हम देखते हैं तो जहाँ पे है data reflection issue on profile card, जो प्रोफाइल कार्ड है, अब जहाँ पे anganwadi वर्कर्स के माइंड में आ रहा होगा कि जो प्रोफाइल कार्ड है वो कौन सा है, तो प्रोफाइल कार्ड आप जानते ही हैं कि जैसे ही हम poshan tracker पे जाते हैं, होम पे जाएंगे, तो जैसे बेनिफिशरीज पे क्लिक करते हैं तो three six months to three year beneficiary पे फॉर एग्जांपल मैं क्लिक करता हूँ, तो जहाँ पे क्या है, जब भी जे जो बेनिफिशरी है जे जो ओपन होते हैं तो सबसे पहले जैसे अनन्या जे अनाया ठाकुर है, अनाया ठाकुर के जो पीछे वाली साइड जो ग्रीन कलर में एक सर्कल सा लगा हुआ है, जैसे ही हम इसको क्लिक करेंगे तो ये प्रोफाइल शो होती है। तो प्रोफाइल में यही था कि ये जो इसमें प्रॉब्लम आती थी, ये प्रोफाइल भी नहीं शो हो रही थी। शायद आप में से कुछ ने देखा होगा, कुछ ने नहीं देखा होगा। तो एक्चुअल था कि इसमें भी प्रॉब्लम थी, तो ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कर लिया गया है। तो अब उसके बाद हम बात करें जो सेकंड है वो है bug fix for beneficiaries in beneficiaries list in attendance. हाँ, वहाँ पे जो ही जो हमने पहली बात की है कि जो अटेंडेंस थी, जो डेली ट्रैकिंग में अटेंडेंस करते थे बेनिफिशरीज का, जहाँ पे अटेंडेंस और मॉर्निंग स्नैक्स आते थे, वहाँ पे जो बग थी, बग को फिक्स कर लिया गया है। जो एक बग जो है, जो एक टेक्निकल टर्म है, इसे आम भाषा में कहेंगे कि एक जो एरर आता था, जो जहाँ पे प्रॉब्लम आ रही थी, जो जहाँ पे समस्या आ रही थी, उसको सॉल्व कर दिया गया है। उसके बाद थर्ड पे है fix fixed the crash issue on attendance system. कहने का मतलब कि जो अटेंडेंस सिस्टम की जो साइट थी वो क्रैश कर जाती थी। जैसे ही anganwadi वर्कर हमारी attendance oblique morning snacks click करते थे तो वो बिल्कुल ब्लैंक पेज आता था, ऊपर लिखा होता अटेंडेंस मॉर्निंग स्नैक्स, उसमें जो बेनिफिशरीज थे वो भी नहीं आते थे, आगे टिक करने वाले भी नहीं आते थे। That means इसी को बोलते हैं, इसी की टेक्निकल टर्म है, इसको बोलते हैं कि सिस्टम क्रैश कर गया है। जब हम कई बार हम देखते हैं कि साइट पर ज़्यादा बर्डन होता है तो आप देखते होंगे कि कहते हैं कि साइट क्रैश कर गई है। तो यही था कि ये जो अटेंडेंस सिस्टम था, जो अटेंडेंस स्क्रीन थी, जो क्रैश कर जाती थी, तो अब उसी उसको भी सॉल्व कर लिया गया है। उसके बाद फोर है fixed network not reach message in beneficiaries listing. तो जैसे ही आ, क्या करते थे कि बेनिफिशरीज की जो लिस्ट देखते थे, जैसे ये बेनिफिशरी पे क्लिक करते थे तो जहाँ पे अगर बेनिफिशरी की लिस्ट देखनी होती है, जैसे सिक्स मंथ्स टू थ्री ईयर जहाँ हम क्लिक करते थे तो ऊपर आ जाता था स्मॉल वर्ड्स में कि नेटवर्क not reached. तो अब वो भी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर ली गई है। उसके बाद जो फिफ्थ वाली चेंज है वो है ऐप ऑप्टिमाइजेशन। जो चेंज तो नहीं है, ऐप को यूज़र फ्रेंडली बनाया है। तो अगर हम जो इसको नेटशेल में देखें कि जो वर्जन है, जो ट्वेंटियथ वाला वर्जन है, जो बीस वाला वर्जन है poshan tracker का, इसमें जो इसका मेन मकसद ही यही है कि जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, जहाँ पे डाटा प्रोफाइल कार्ड में रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा था, जहाँ अटेंडेंस सिस्टम में बग आ रही थी, जहाँ पे जो अटेंडेंस स्क्रीन जो क्रैश कर रही थी, जहाँ जो network issue, network not reachable message आ रहा था जब भी हम बेनिफिशरी की लिस्ट में जा रहे थे, इन सभी प्रॉब्लम्स को ठीक कर लिया गया है। होपफुली अभी जो हमारी anganwadi वर्कर्स हैं उनको कोई अटेंडेंस करने में जहाँ poshan tracker में इसके रिलेटेड जो है कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसमें ये नहीं है कि पहले होता था, जैसे पहले वर्जन आते थे उसमें न्यू चीज़ ऐड की जाती, तो जो ट्वेंटियथ वर्जन है उसमें एडिशन कुछ नहीं है, इसमें सिंपली जो है सिस्टम को करेक्ट कर दिया गया है, जो एरर्स थे उनको करेक्ट कर दिया गया है, जो बग्स वगैरह थी उसको उनको फिक्स किया गया है। तो फिफ्थ में है ऐप ऑप्टिमाइजेशन। ऐप ऑप्टिमाइजेशन का मतलब है कि ऐप को यूज़र फ्रेंडली बनाया गया है कि जो ऐप है उसको जो यूज़र, जहाँ पे हमारे यूज़र्स हमारी anganwadi वर्कर्स हैं, हमारे सुपरवाइजर्स हैं, हमारे फील्ड फंक्शनरीज हैं, तो उनके फ्रेंडली बनाया गया है ताकि उनको ऐप को जब भी वो यूज़ करते हैं उनमें प्रॉब्लम ना आए। तो आज के लिए इतना ही था, धन्यवाद।